सहरनपुर यस बैंक पर संकट के बादल छा गए जैसे ही यह खबर सहरनपुर निवासियों को मिली तो कोर्ट रोड इस्थित यस बैंक पर दिन निकलते ही बैंक खाताधारकों का जमावणा लग गया खाताधारक बैंक में अपना पैसा निकालने के लिए इकठे हो गए बैंक में लंबी-लंबी लाइने लग गई लेकिन खाताधारकों को पैसा बैंक के द्वारा नहीं मिल रहा किसी को अपने घर खर्च के लिए पैसा चाहिए, किसी को बिमार मा के इलाज के लिए तो किसी को अपनी बेटी की शादी के लिए पैसा चाहिए वही यश बैंक के खाताधारकों ने बताया कि जैसे ही उनको सूचना मिली कि यश बैंक उनको 50,000 रुपे महिना से ज़ादा रुपया नहीं दे सकता तो उनके होश उड़ गए यस बैंक पहुचे ग्रहाक धीरत सेठ ने बताया कि यस बैंक द्वारा एक महिने में 50,000 रुपे देने का प्रावधान बताया जा रहा है इसलिए बैंक के ग्रहाक अपना पैसा निकालने के लिए यहां पहुचे लेकिन बैंक उनको पैसा नहीं दे रहा सिर्फ टोकन दिये गए है और यह भी नहीं बताया जा रहा कि पैसा कब तक मिलेगा ग्रहाको ने बताया कि इसकी जिम्मेदारी RBI भी नहीं ले रहा है जिसके चलते बैंक ग्रहाको को असुविधा का सामना करना पड़ रहा है कल रात पता लगा एकनोमिक स्टाइम शैनल्स पर देखते हैं वे नियूज कि बैंक जो है पचास जार से उपर विड्रों नहीं देगा एक महिने में अबी 50,000 का मामला है जब बैंक कहे रहा है बैंक लिमिटेट लोगों को पैसे मिलेंगे 50,000 के लिए वख लिमिट रखे गई है पर अब कोई किसी किसम गा यहांग नहीं मिल पा रहा है कि यहां बहुत लोग खड़े हैं जी सब को टोकन दे दिया गया है और कह रहे हैं कैश लेने के लिए गए हुए है अभी तब कुछ नहीं बता लगे रहा है और मेरे को सुबह से बताया गया था कि पचास हजार पर आपको अमांट के मिलेंगे बट सुबह से मैं यहां खड़ा हूं और कुछ नहीं मेरे को अब तक कोई रास्ता नहीं दिया गया है और एक सुबह मैंने अपना पचास हजार का एक वाउचर भी बढ़ आता चेक के थू मैं लाइन वे जम से खाड़ा हूं कैवे के सरवर हमारा डाउन है लुए पताना मैंने मॐंस बहुता है कि यह सहार पचास हजार मैं कहता है कि हमारे पास केसा आये गा मैं आपको एबलेबल कराइえ नहीं मुलें वे